ओम शांतिम ओम शांतिम ओम शांतिम आत्म की सरवचिस्थिती है साक्षी भाव जिसमें हम इस अंसार के खेल को सभी आत्माओं के पार्ट को होने वाली घटनाओं को जस्ट देखते हैं उसका इफेक्ट हमारे उपर नहीं होता हम उसको एंजोय भी करते हैं ये बहुत उची स्थिती है बाबा ने कहा है जैसे मैं वतन में बैटकर इस अंसार के खेल को सक्सियो कर देखता हूं वैसे ही तुम भी देखो जरा उपर को देखें बाबा जब इस अंसार को नीचे की और देखता होगा तो क्या उसके मन में ये बिन्न बिन्तर है कि दूख, अशामती, परिशानिया, आतंकवाद भरश्टाचार ये सब देखकर कुछ परिशानी होती होगी बिलकुल नहीं उसे पता है जो हो रहा है वो कल पहले भी हुआ था वही सत्य है और वही तो होना है वही होना चाहिए क्योंकि ये कल्यूक का अंत है कल्यूक के अंत में सच्चाई, मानदारी, पवितरता ये सब कहां हो सकती है तो हम सभी भी बाबा की तरह अपने चित में साक्षी भाव धारन करें हमारे परिशान होने से हमारे उल्जनों में आने से, हमारे दुखी होने से, हमारे प्रस्णों में उलजने से, तो कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए बाबा ने हम सभी को ड्रामा का विशेश ज्ञान दे दिया है, ड्रामा के ज्ञान को योज करते हुए, हम साक्सी भाव को धारन करें, शाक्सी स्थिती, बहुत मेठी स्थिती है, सरुस्रेश्ट स्थिती है, ड्रामा की दस बाते निकाल लें, और उनको अपने चिंतन में लाएं, उनकी प्रेक्टिस करें, जैसे, सभी आत्मा इस इंसार के नाटक में अपना-पना पार्ट बजा रही हैं, कितना सुन्दर खेल चल रहा है, एक का पार्ट नहीं मिलता दूसरे से, एक सेकिन नहीं मिलता दूसरे से, कितना वंडर्फुल खेल बना हुआ है, सभात्मा इस तो अपना-पना पार्ट प्ले कर रही हैं, वास्तो में तो यहां किसी का कुछ भी दोस नहीं है, ये बहुत सुन्दर बात रहेग दूसरी बात, जो कुछ यहां हो रहा है, क्योंकि वो कर्म अनुसार हो रहा है, वो किसी ने फिक्स नहीं कर दिया है, मन उसने अपने कर्मों के अनुसार स्वेम उसको बनाया है, तो जो कुछ हो रहा है, वही सत्य है, वही कल पहले भी हुआ था, वही होना चाहिए, इस वा ड्रामा के खेल को देखते हुए, ना कोई question उठे, ना कोई complaint हो, सब ठीक चल रहा है, हर आत्मा का part accurate बज रहा है, जिसमें जितनी शक्तियां हैं, जिसका जितना अनादिय विनासिप part है, वो अपना play कर रहे हैं, हमें उसमें परिशान होने की कोई बात नहीं, और याद करें, सब को देखते हुए याद किया करें, इन सब आत्माओं का अपना अपना भाग्य है, चाहे वो आपके बच्चे हों या और कोई, सब अपना अपना भाग्य लेकर ही आए हैं, हम तो केवल निमित उनकी पालना कर रहे हैं, ये संकल्प हमें बिलकुल निश्चिंत करेगा, स सब अपना भाग्य खा रहे हैं साथ में, मैं हीरो एक्टर हूँ, मुझे अपना पार्ट इस ड्रामा में सुन्दर से सुन्दर बजाना है, और जो कुछ हो गया, क्योंकि वो कल्प के बाद ही रिपीट होगा, इसलिए उसको बार बार खोल कर नहीं देखना है, ड्रामा का ये ज्ञान हमें पास्ट को बुला देता है, और क्योंकि भविष्व पूरी तरह निश्चित है, ये भविष्व का ज्ञान हमें निश्चिंत कर देता है, तो इस तरह है, ड्रामा के ज्ञान को याद करते हुए, आज सभी आत्माओं के पार्ट को साक्षी हो कर देखेंग आत्मिक द्रस्टी से देखेंगे, कि हर आत्मा इस सुन्दर नाटक में अपना पार्ट को जा रही है, ये नाटक सच मुझ बहुत ब्यूटिफुल है, बहुत सुन्दर है, बिलकुल एक्यूरेट है, इसमें करेक्शन की कोई गुंजास नहीं, और उपर को देखेंगे, ग रहे हैं, और अपना सुन्दर पार्ट बजा भी रहे हैं, आज सारा दिन ये अभ्यास करेंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम चांती